DCIM क्यों नाम तो सुना है ना देखे हो येगा आपके स्मार्ट फोन या डिजिटल केमरा होते हैं या DSLR केमरा होते हैं उसमें जो है DCIM करके आपको फोल्डर मिल याता है क्यों नोटिस किया है कभी नहीं किया इस वीडियो को आप completely जबूर देखिएगा तभी आप सीख पाई नहीं किये हैं तो इस वीडियो को आपको लास तक देखना होगा सोगाज में इंजिनियर राजा और मैं आपसे सेस्कारता हूं कि अभी तक आपने मेरे यूटूब चैनल को सब्सकार्ब कर लिजिए और इस तरीका का नया नया वीडियो पाईए आप रोजाना तो आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करने वाला हूं कि यूज है और इसको दिलेश करने से क्या होता है तो सबसे बशन और आपको करना क्या है मैं आपको दखा दो लिए यहां सबसे पहले बहुत आपको करना क्या है करता हूँ यहां मैं आपको दखा दूँ यहां पर देखिए कि एक option आपको मिलता है DCIM यह वाला फॉल्डर को अगर आप डिलीट करते हैं तो इसमें से आप मैं बता दूँ कि आप जितने ही फोटो किलिक किये रहे गया या आपको जितना भी वीडियो रहे कर सारे के सारे डि पर यहां पर फोटो आ चुगा है तो इस तरीके से अगर आपको कोई वीडियो हो या स्क्रीन सूट वाला फोटो हो अगर आप जो इसमें रहता है और आप जो है DCIM फोल्डर कि यहां से डिलीट करके हटा देते हैं तो आपको जितने ही ओडियो रहेगों सारे के सारे डिली अछे अट्मेट कली जो है आपके जो हैंयेर फोनर में यादी अधिलर कैमर आ है या कैमरा है उतम जो जाता है प्रिट से आ जाता है जानते है क्यूंकि यह बहुत ही important होता है अब इसका full form जानते हैं यह DCI-M का वी full form जानते हैं नहीं जानते चलिए मैं आपको इसको detail से बिटाल रहता हूँ कि डिशी आयम का फुल फुर्म होता है डिश्टेल केमरा इमेजस मतलब डिश्टेल केमरा इमेजस नाम होता है यह फुल फुर्म होता है डिश्टी आयम का तो अब तो आप समझी गहे होंगे अगर आप से कोई कुछ दे कि भाईया जो हमारे मवाल में जो होते हैं वो डिश् और डिशुलर केमरा है आपका smartphone है यह आपको दिजितल केमरा है डिशुलर केमरा यह आगर आप प को टैन jut काँ या फोर्ट क्लिक कर रहें को निया आपको डिलेड़ होके हटा आते हैं तो आप समझ गया होंगे कि फाल जो होते हैं हम सब के लिए कितना important होता है यहां मेरे मोबाल में insert किया हुआ हूँ तो मैं आपको यहां पे देखा दिया हूँ इस तरीके से आप सभी के मोबाल में यह DCIM का फोल्डर मिल जाता है इसमें आपको फोटो जो किलिक किये रही हैगा स्क्रिंट लिए रही है जब जो भी वीडियो रहे हैं अब सारे के सारे आपको इसी फोल्डर में आता है अब तो वेल गाज आपको समझी गए होंगे कि यह DCIM का फोल्डर हम सब के लिए कि इतना important होता है तो अगले बार से अगर आप इस फोल्डर को delete करने वाले हैं तो एक कोई फोल्डर है या आपका कोई वीडियो है वो अजिसके से अप related करते तो सारे यह आपका यह कैसा लगा बिजियो अच्छा लिए बीडियो के लाइक जरूर कीजिएगा अपने अब्लेकर सेर जरूर कि यह इस तरीकर कि नया-nया वीडियो में पर डे अप्लोड करते आता हूं